नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? बहुत अच्छे होंगे इसी उम्मीद के साथ आज की ये शानदार क्लास हम आपको लेकर आए हैं दोस्तों। दोस्तों सबसे पहले तो आपको अग्रिम बधाइयां देना चाहते हैं, इन एडवांस में आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं संस्कृत के पेपर के लिए। हम बात कर रहे हैं दोस्तों दसवीं क्लास के संस्कृत के पेपर की। आपको पता है कि राजस्थान के अंदर लास्ट पेपर है संस्कृत का, ठीक है, दसवीं क्लास के स्टूडेंटों के लिए। यहाँ पर मैं कुछ बिंदु आपको Most Most बता रहा हूँ लास्ट टाइम के हिसाब से। आज हम लेकर आए हैं आपको प्रश्न निर्माण का टॉपिक है। एक प्रश्न निर्माण वाला आपका एक सवाल आता है। देखिए इसमें वैसे तो देखिए बहुत सारी चीज़ें हमें ध्यान रखनी होती हैं, लेकिन दोस्तों मैं आपकी ही बुक्स से, आपकी किताब में जितने भी पाठ हैं उन सभी पाठों में से हमने कुछ प्रश्न यहाँ सेलेक्ट किए हैं। तो मैं यहाँ पर लगभग आपको 40 उदाहरण बताऊंगा और मुझे पूरा विश्वास है बच्चों कि यदि आपने ये 40 उदाहरण अच्छे से देख लिए और समझ लिए तो आपका प्रश्न निर्माण वाला जो प्रश्न है वो गलत नहीं होगा। आपको पता होगा कि इसमें तीन प्रश्न आपके आते हैं, तीन प्रश्न मतलब तीन नंबर के आते हैं। एक प्रश्न आपका एक नंबर का है तो तीन नंबर तो बहुत होते हैं बच्चों। हम जानते हैं कि बूंद बूंद से घड़ा भरता है, इसलिए तीन नंबर पक्के करने हैं तो ये वाला वीडियो पूरा देखना है आपको, ठीक है। आपका समय बिल्कुल भी खराब नहीं करेंगे, आपको पूरा वीडियो समझना है और देखना है और चैनल को सब्सक्राइब कर देना क्योंकि और भी वीडियो आपको इस पे मिलने वाले हैं, आपको नोट्स भी मिलेंगे बच्चों। देखिए यहां पर हम आपको बताएंगे 40 उदाहरण। इसके अलावा आपको एक Most बात और हम बताना चाह रहे हैं, यदि आप ये वाला प्रश्न सही करना चाहते हैं तो किम शब्द अच्छे से याद कर लेना, रट लेना किम शब्द। इसके अलावा अस्मद और युष्मद शब्द याद कर लेना। कुछ एक शब्द आप जैसे कि राम शब्द है वो याद कर लेना, रमा है, ठीक है, या लता, इनमें से कोई भी एक याद कर लेना। ये कुछ दो तीन शब्द मैंने बताए हैं, ये ज्यादातर काम आते हैं, वो आपको याद करने हैं। इसके अलावा दोस्तों कुछ हमारे प्रश्नवाचक शब्द होते हैं जो हम इनको काम में लेते हैं, जैसे कि कदा यानी कब है, ठीक है, किम यानी क्या है, कुत्र यानी कहाँ पर है, किमर्थम यानी किस लिए है। ऐसे कुछ 10-15 शब्द हैं, उनको याद कर लेना क्योंकि वो भी काम आएंगे आपके। यदि आपके पास नहीं है, आपको समझ में नहीं आता है, तो इसके लिए हमने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है पहले से ही, चैनल पे आप देख सकते हैं। और यदि आपको नहीं मिलता है तो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा, उस पर क्लिक करना, आपको वीडियो ओपन हो जाएगा, आराम से देख सकते हो। और इसमें जो 40 उदाहरण मैं आपको बताने वाला हूं उनको तो जरूर सुनना है आपको, ठीक है दोस्तों। तो चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं।
चलिए मित्रों शुरू करते हैं। यहाँ पर हम आपको बताने वाले हैं ग्रामर का ही टॉपिक है प्रश्न निर्माण। दोस्तों आपको पता है कि तीन नंबर का आता है, तो इसमें हम आपको लगातार बता रहे हैं चालीस यहाँ पर Most बताऊंगा और पूरा विश्वास है कि आपको इनमें से मिल जाएगा। देखिए दोस्तों सबसे पहला है हमारा सकटियानम कज्जल मलिनम धूमम मुंचति। अब यहां पर देखिए जिस शब्द के नीचे अंडरलाइन हो रखी होती है ना, उसी के स्थान पर आपको प्रश्नवाचक शब्द लिखना होता है, ये आपको पता होगा, ठीक। तो यहां पर कज्जल मलिनम जो हमारा शब्द है, ये बच्चों धूम जो शब्द है आपका धूमम, इसका विशेषण है ये, ठीक है। तो इसकी जगह पर आपको क्या लिखना है जिससे कि ये प्रश्न बन जाए, तो यहां पर आंसर हो जाएगा कीदृशम, कीदृशम, ठीक है। अब बहुत सारे बच्चे सोच रहे हैं कि सर किम लिख देते हम, किम नहीं आएगा क्या? बच्चों किम नहीं आएगा, क्योंकि आप देखिए एक बार ऐसे ही आप इसको बोल करके देख लीजिए। सकटी यानम का मतलब होता है सैकड़ों मोटर गाड़ियां, बहुत सारी जो मोटर गाड़ियां हैं वो काजल के समान मलिन धुआं को छोड़ती है, ठीक है, धुआं को छोड़ती है। तो धुआं छोड़ती है, यहां पर धुआं, यदि धुआं के नीचे अंडरलाइन होता तो आप किम लगा सकते थे, यानी कि फिर आता कि क्या छोड़ती है, तो धुआं छोड़ती है। लेकिन अब आएगा कि काजल से, काजल की तरह मलिन धुआं छोड़ती है, तो धुआं कैसा है, काजल की तरह मलिन है। तो कहने का मतलब है कि यहां पर हम ऐसा नहीं कह सकते कि मोटर गाड़ियां क्या धुआं छोड़ती हैं, ऐसा तो हम नहीं बना सकते प्रश्न। तो इसका बनेगा किस तरह का धुआं छोड़ती हैं या कैसा धुआं छोड़ती हैं। तो कैसा या कैसी के लिए आता है कीदृश शब्द, कीदृक। तो यहां पर नपुंसक लिंग है तो कीदृशम लिखेंगे, स्त्रीलिंग होता तो कीदृशी, और नपुंसक लिंग में कीदृशम, और कीदृशः पुल्लिंग में लिखते हम, विसर्ग लगा देते तो पुल्लिंग हो जाता। अब क्लियर हो गया आपके कीदृशम आएगा, ठीक है ना। अब मैं ज़्यादा डिटेल से नहीं बताऊंगा क्योंकि मैं केवल यहाँ Most बता रहा हूं आपको और इनमें से आपको मिल जाएगा, ठीक है। आपने अच्छे से सुन ली और देख लिए तो आपका सवाल शायद गलत नहीं होगा। दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना क्योंकि और भी बहुत कुछ आपको मिलने वाला है इस पर। अगला क्वेश्चन है देखिए दो नंबर पे, उद्याने पक्षीणाम कलरवम चेतः प्रसादयति। बगीचे में पक्षियों का कलरव यानी पक्षियों की आवाज चेतः प्रसादयति यानी मन को प्रसन्न करती है। तो यहां पर प्रश्न बनेगा, आप हिंदी में सोचिए बच्चों, आप हिंदी में सोचिए, यहां पर पक्षी नाम के नीचे अंडरलाइन है, आपको हिंदी में सोचना है इसका प्रश्न। हिंदी में बनेगा इसका प्रश्न, बगीचे में किसकी ध्वनि या किसकी आवाज मन को प्रसन्न करती है? तो किसकी या किनकी आवाज, ठीक है। तो पक्षी नाम में जो विभक्ति है वो ही विभक्ति आपको लगानी है। तो किम शब्द याद होना चाहिए बच्चों आपको अच्छे से, किम शब्द पुल्लिंग में याद होना चाहिए, स्त्रीलिंग में याद होना चाहिए, नपुंसकलिंग में याद होना चाहिए। तो यहां बन जाएगा पक्षी नाम की तरह केशाम, तो यहां आपका आंसर हो जाएगा केशाम। तो लिखा जाएगा उद्याने केशाम कलरवम चेतः प्रसादयति, बगीचे में किसकी कलरव या ध्वनि मन को प्रसन्न करती है, ऐसे आपको समझना है। अगला है तीन नंबर, पाषाणी सभ्यतायाम लता तरु गुल्माः प्रस्तर तले पिष्टाः सन्ति। मतलब कह रहे हैं कि पाषाणी सभ्यता में, जो पाषाणी सभ्यता है उसमें लता बेल होती है, तरु यानी वृक्ष होता है, गुलमाह यानी झाड़ियां, लता तरु और झाड़ियां प्रस्तर तले यानी पत्थर के नीचे पिष्टाः सन्ति मतलब दबी हुई है, मतलब समझ गए, दबी हुई है, पिष्टाः सन्ति यानी दबी हुई है। तो लता तरु गुलमाह, समझे, लता तरु और झाड़ियां ऐसा यहां पर है। तो यहां बहुवचन है, ये तीनों का समाहार है और बहुवचन का रूप है। तो यहां पर आप पुल्लिंग का रूप लिखेंगे क कौ के। तो किम शब्द बोलेंगे ना आप पुल्लिंग में, क कौ के, तो यहां पर के आ जाएगा बच्चों, तो आपको लिखना होगा के, ये आपका आंसर हो जाएगा। पाषाणी सभ्यतायाम के प्रस्तर तले पिष्टा संति, क्या पत्थर के नीचे दबी हुई है या क्या दबे हुए हैं, ऐसे, ठीक है ना, ऐसे आपको बनाना है। आगे चलिए, आगे देखिए यहां पर है चार नंबर बच्चों, चार नंबर में है महानगरेषु वाहनानाम अनंताः पंक्तयः धावन्ति। कह रहे हैं कि महानगरों में, महानगरेषु के नीचे अंडरलाइन है, आपको दिख रहा होगा, महानगरों में वाहनों की अनंत पंक्तियां दौड़ती हैं, अनेक पंक्तियां दौड़ती हैं, बहुत सारी लाइन होती है वाहनों की, आपको पता होगा। महानगर में जैसे बॉम्बे है आपका, दिल्ली है, यहां देखोगे तो इतनी सारी लाइन होती है गाड़ियों की कि आप रोड को पार भी नहीं कर पाते, बड़ी मुश्किल से पार करना पड़ता है ऐसे। तो यहां प्रश्न बनेगा कि कहां पर वाहनों की अनंत पंक्तियां दौड़ती हैं, ऐसे आपको हिंदी में सोचना है तो फटाफट समझ में आ जाएगा, ठीक है ना, ऐसे। तो यहां पर आप लिखेंगे कुत्र, कुत्र, कुत्र यानी कहां पर, तो उत्तर हो जाएगा महानगरों में वाहनों की अनंत पंक्तियां दौड़ती हैं। प्रश्न हो जाएगा कहां पर वाहनों की अनेक पंक्तियां दौड़ती हैं, तो इस तरह से प्रश्न निर्माण हम कर लेते हैं, ठीक है ना, ऐसे। आगे चलिए, आगे चलिए, देखिए बच्चों यहां पर है पांच नंबर, प्रकृत्याः सन्निधौ वास्तविकम सुखम विद्यते। कह रहे हैं कि प्रकृति के सन्निधि में या प्रकृति की गोद में वास्तविक सुख मिलता है, वास्तविक सुख प्राप्त होता है प्रकृति के सन्निधि में, प्रकृति के सानिध्य में या प्रकृति की गोद में। अब हिंदी में सोचिए किसके सानिध्य में, यही तो बनेगा ना बच्चों, किसके सानिध्य में वास्तविक सुख मिलता है या सुख होता है। तो यहां प्रकृति शब्द है ना, स्त्रीलिंग का है, इसलिए आपको किम शब्द स्त्रीलिंग वाला ही चाहिए। तो यहां बनेगा कस्याह, प्रकृत्याह कस्याह, इस तरह से आप बना लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब चलिए दोस्तों आगे है हमारा छह नंबर पे, देखिए माम अस्मात् नगरात बहुदूरम नय, मुझको इस नगर से बहुत दूर ले चलो, ठीक है, ले जाओ। तो यहां पर आप बनाएंगे हिंदी में तो सोचेंगे कि मुझको कहां से बहुत दूर ले जाएं, कहां से। तो यहां पर देखिए पंचमी का रूप है अस्मात् नगरात में, तो यहां आप लगाएंगे कस्मात, ठीक है, जिस विभक्ति में लिखा हुआ होता है सेम उसी विभक्ति में हमें रूप लिखना होता है। तो यहां लिख देंगे कस्मात, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, इस तरह से आप बना लेंगे। आगे चलिए सात नंबर, इयम काचित व्याघ्रमारी वर्तते, यह कोई व्याघ्रमारी है।
यह कोई व्याघ्रमारी है। तो व्याघ्रमारी के नीचे अंडरलाइन है बच्चों। तो यहाँ पर आप प्रश्न सोचिए हिंदी में, यह कोई क्या है, यह कोई क्या है, तो यहाँ बन जाएगा व्याघ्रमारी है। तो व्याघ्रमारी यहाँ स्त्रीलिंग का शब्द है, तो आपको यहाँ किम शब्द स्त्रीलिंग वाला लिखना होगा, और ये आपकी प्रथम विभक्ति है तो आपको लिखना होगा का। क्या लिखना होगा? का। हो गया प्रश्न निर्माण। केवल सुनना है आपको, सुनने मात्र से याद हो जाएगा। और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना बच्चों, क्योंकि और भी तो आपको मैटर मिलेगा इस पे, बहुत कुछ मिलने वाला है आपको। इसलिए इस तरह दोस्तों आपको अच्छे से तैयारी करनी है और निश्चित रूप से आप बहुत अच्छे नंबर लाओगे, इसमें बिल्कुल घबराने की आवश्यकता नहीं है। आगे है आठ नंबर, शरीरस्य आयास जननम कर्म व्यायाम इति कथ्यते। कहा कि शरीर की आयास जननम मतलब थकावट पैदा करने वाला काम, मतलब शरीर को थकावट पैदा करने वाला काम, या फिर यूँ कह सकते हैं कि शारीरिक परिश्रम से उत्पन्न जो कर्म है, जो शारीरिक परिश्रम से जो पसीना आता है हमारा, वो है व्यायाम। ऐसा जो कर्म है ना, उसी को व्यायाम कहते हैं। तो यहाँ पर बनेगा कि शरीर का या शारीरिक, शरीर से संबंधित जो परिश्रम है, तो किसका, तो शरीरस्य है, सिंपल कस्य आ जाएगा, कस्य शरीरस्य, षष्ठी का रूप है एक वचन। तो यहाँ आप अच्छे से समझ गए होंगे। आगे चलिए, आगे देखिए बच्चों नौ नंबर पे है अरयः व्यायामिनम ने अर्दयंती। यहाँ पर देखिए अरयः के नीचे अंडरलाइन है, इसका मतलब होता है शत्रु। जो शत्रु होते हैं ना, वो व्यायाम करने वाले का कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते, उसको कुचल नहीं सकते, समझ रहे ना। इसलिए आप रोजाना व्यायाम करते हैं तो आपके पास जो बीमारियाँ हैं ना, वो नहीं आएँगी। आलस्य रूपी शत्रु भी नहीं आएगा। ऐसे बहुत सारे जो शत्रु होते हैं वो आपके पास नहीं आएँगे, वो कमजोर को ढूंढते हैं ऐसे। तो कौन नहीं आएँगे बताइए? व्यायाम करने वाले के करने वाले को कौन नहीं कुचल सकते? तो यहाँ हो जाएगा के, के, क, कौ, के, ऐसे। आगे चलिए दस नंबर, आत्महितैषी भी सर्वदा व्यायाम है कर्तव्य। हो आत्महितैषी भी मतलब अपने आप का हित चाहने वाला जो है उसके द्वारा हमेशा व्यायाम करना चाहिए। जो अपने आप का हित चाहता है ना, उसको सर्वदा व्यायाम करना चाहिए। तो किसको या किसके द्वारा व्यायाम करना चाहिए? तो यहाँ पर देखिए आपका तृतीया का बहुवचन का रूप है, ये तृतीया बहुवचन का रूप है, तो यहाँ पर आपको तृतीया बहुवचन ही लिखना होगा। क कौ के कम कौ कान केन काभ्यम कही, तो कही आ जाएगा यहाँ पर तृतीया का बहुवचन। ठीक है, ऐसे आगे चलो, व्यायामम कुर्वते है विरुद्धम भोजनम अपि परिपच्यते, मतलब व्यायाम करता हुआ वृद्ध भोजन को भी पचा पचा लेता है, चाहे वो कैसा भी भोजन कर लो आप, ठीक है, चाहे वो वृद्ध भोजन है, आपने गलत भोजन कर लिया, गरिष्ठ भोजन कर लिया, बहुत ज़्यादा तला वाला भोजन कर लिया है, तो व्यायाम करने वाला व्यक्ति उसको भी पचा लेगा, ये इसका मतलब है। तो यहाँ पर व्या विरुद्धम है, विरुद्धम, तो कैसा भोजन? तो यहाँ पे लिखना होगा कीदृशम। कीदृशम भोजनम अपि परिपच्यते। कैसा भोजन, व्यायाम करने वाला कैसे भोजन को भी पचा लेता है? तो उत्तर हो जाएगा विरुद्धम, ऐसे। तो लिखना होगा कीदृशम। आगे चलिए, आगे है गात्राणाम सुविभक्तता व्यायामेन संभवति। सुविभक्तता का मतलब है सुंदरता, शारीरिक सौंदर्य। कह रहे हैं कि शरीर की शारीरिक सौंदर्य जो है व्यायाम से ही संभव है। तो किससे संभव है? व्यायाम से। लेकिन कह रहे हैं कि किसकी सुंदरता, किसकी शारीरिक सुंदरता व्यायाम से संभव है? तो गात्राणाम, तो यहाँ पर हो जाएगा केशाम, क्योंकि ये षष्ठी का रूप है, जैसी विभक्ति है ना वैसी आपको लिखनी है। तो केशाम गात्राणाम सेम विभक्ति है, षष्ठी का बहुवचन। आगे चलिए, आगे देखिए यहाँ पर है तेरह नंबर पे कुश लवहु रामस्य समीपमुपसृत्य प्रणमत है। देखो कुश और लव राम के समीप सरक करके प्रणाम करते हैं दोनों। तो कौन करते हैं प्रणाम बताइए भाई, कौन? तो कुश लवऊ, जैसे राम का चलता राम है रामऊ, तो इसी तरीका से यहाँ बन जाएगा कऊ, कह कऊ, हो गया सेम। इसके बाद में आगे है से है कृच्छ्रेण भारम उद्वहति। कृच्छ्रेण के नीचे अंडरलाइन है, तृतीया का एक वचन का रूप है और इसका अर्थ होता है कठिनाई से, मुश्किल से। वह कठिनाई से बाहर को वहन करता है, बाहर को ढोता है कठिनाई से। तो किससे, किससे ढोता है? तो केन आ जाएगा। कृच्छ्रेण में तृतीया है तो आपको केन में तृतीया मिलेगी आपको, तो यहाँ पर केन लिख देना है आपको, केन ऐसे। आगे है धेनु नाम माता सुरभि ही आसीत, धेनुओं की माता सुरभि थी, धेनु यानी गौओं की माता सुरभि थी। तो किन की माता सुरभि थी? अब धेनु स्त्रीलिंग का रूप है तो आपको लिखना होगा कासाम, धेनु नाम षष्ठी का बहुवचन का रूप है तो यहां लिखना कासाम, ऐसे कस्याह कयो कासाम षष्ठी का रूप है, समझ गए। आगे है सोलह नंबर, उद्यम समो बंधु नास्ति। बंधु के नीचे अंडरलाइन है यहां पर, कह रहे हैं कि उद्यम के समान, परिश्रम के समान कोई बंधु नहीं होता। बंधु तो उद्यम के समान कौन नहीं है? कौन नहीं है तो कह आ जाएगा, कह, उद्यम के समान कह नहीं, कह यानी कौन नहीं है, ऐसे। ठीक है बच्चों, आगे चलिए। आगे है यहां पर सत्रह नंबर पे आलस्यम मनुष्यानाम महान रिपुः, आलस्य मनुष्यों का महान शत्रु है। बताइए भाई, क्या मनुष्यों का महान शत्रु है क्या? अब यहां पर हमारा प्रश्न बन रहा है सीधा सीधा हिंदी में सोचो आप, ठीक है ना, तो बहुत ही आसान हो जाएगा ना आपके लिए। तो आलस्यम आ जाएगा, आलस्य मनुष्यों का महान शत्रु है, तो यहां हिंदी में बनाओगे क्या मनुष्यों का महान शत्रु है, तो किम आ जाएगा, क्योंकि आलस्यम नपुंसकलिंग का रूप है तो किम नपुंसकलिंग में आ जाएगा। ऐसे आगे चलो, नराणाम प्रथम शत्रु क्रोधः अस्ति। अब नराणाम के नीचे अंडरलाइन हो रखा है, तो यहाँ षष्ठी का रूप है, मनुष्यों का प्रथम शत्रु क्रोध है। अब प्रश्न हिंदी में सोचिए बच्चों, किन का प्रथम शत्रु क्रोध है? तो सिंपल है, केशाम आ जाएगा। क्यों? क्योंकि ये षष्ठी का रूप है केशाम, नराणाम की तरह। जैसे राम का रूप बोलोगे, रामस्य राम यो रामाणाम, ऐसे यहाँ पर आपका नराणाम, और इधर आप किम बोलोगे तो केशाम, कस्य कयो केशाम, ऐसे बनता ही। रूप याद होंगे तो आपको बिल्कुल दिक्कत नहीं आएगी। आगे चलो, सिंह है बानराभ्याम स्वरक्षायाम असमर्थ एवासीत। जो शेर था वो बानरों की, ठीक है, अपनी रक्षा करने में असमर्थ ही था। ठीक है, स्वरक्षायाम किसमें? तो स्वरक्षायाम, तो रक्षायाम यहां पर जो विभक्ति है ना, वो की वही विभक्ति आपको लगा देनी है। तो सप्तमी विभक्ति है तो आपको सप्तमी लगा देनी है। तो यहां पर हो जाएगा कस्याम, क्या हो जाएगा? कस्याम, क्या लिखेंगे? कस्याम हो जाएगा आपका। देखिए तो बानर, ठीक है, स्वरक्षायाम असमर्थ एवासीत, तो यहां हो जाएगा कस्याम असमर्थ एवासीत, ऐसे। आगे चलो 20 नंबर, देखो 20 नंबर पे है कलहेन समयम वृथा न यापयंतु। ठीक, मतलब लड़ाई झगड़े से अपने समय को व्यर्थ नहीं बिताएं, व्यर्थ में लड़ाई झगड़ा करके समय को व्यतीत मत करिए कलह करने से। तो किससे समय को व्यर्थ में नहीं गवाएं? केन। तो कलहेन में तृतीया एक वचन का रूप है, तो आपको लिख देना है केन। ठीक है, कह कहु के कम कहु कान, केन का भ्याम कही, तो केन आ जाएगा एक वचन में। आगे चलिए 21 नंबर है बच्चों, सह भार वेदनया क्रंदति स्म, वह भार वेदना से क्रंदन करता था या क्रंदन कर रहा था, रो रहा था ज्यादा वजन की वजह से। तो किससे, वह किससे क्रंदन कर रहा था? तो किससे, तो यहां तृतीया का रूप है, ये स्त्रीलिंग का रूप है, वेदना, जैसे रमा चलता है ना रमया, तो इसी तरह यहां पर चल जाएगा कया, सह कया क्रंदति स्म, वह किससे क्रंदन कर रहा था? तो उत्तर हो जाएगा भार वेदना से। आगे सुनो, पुत्रम द्रष्टुम सह प्रस्थित है, पुत्र को देखने के लिए वह प्रस्थान उसने किया या उसने प्रस्थान किया। तो किसको देखने के लिए? तो पुत्र को, यहां कर्म है तो आपको लिख देना है कम, कह कऊ के कम कऊ कान, तो कम आ जाएगा द्वितीया के एक वचन में, क्योंकि पुत्रम में भी द्वितीया विभक्ति लगी हुई है, पुत्र को देखने के लिए, तो यहां हम कहेंगे किसको देखने के लिए, तो कम आ जाएगा। आगे चलो, रात्रौ यानी रात्रि में, विजने प्रदेशे यानी एकांत प्रदेश में, स्थान में, पदयात्रा न शुभावह, यहां बीजने प्रदेश जो लिखा हुआ है इसके नीचे अंडरलाइन है, ठीक है। तो रात्रि में कहां पर पैदल चलना ठीक नहीं है, पदयात्रा करना कहां पर शोभा नहीं देती। तो कहा कि भाई विजनी प्रदेश, विजन प्रदेश में तो कुत्र आ जाएगा, क्या आ जाएगा? कुत्र, ठीक है। एकांत स्थान पर बिल्कुल सुनसान जगह हो, वहां पर रात्रि में पदयात्रा करना ठीक नहीं है, ऐसा यहां कहा जा रहा है। आगे चलिए 24 नंबर, संसारे विद्वांसः ज्ञान चक्षुभिः नेत्रवन्तः कथ्यन्ते। मतलब संसार में विद्वान ज्ञान चक्षुओं से ही नेत्रवन नेत्रवंतः कथ्यन्ते, नेत्र से युक्त कहलाते हैं। ज्ञान रूपी चक्षुओं के वजह से ही नेत्रों से युक्त कहलाते हैं। तो इस संसार में कौन ज्ञान चक्षुओं से नेत्र से युक्त कहलाते हैं, नेत्रवान कहलाते हैं, कौन कहलाते हैं? तो यहां विद्वांसः बहुवचन का रूप है, विद्वान विद्वान शहु विद्वान सह, तो यहां आ जाएगा कह कौ के, क्योंकि ये विद्वान शह बहुवचन का रूप है बच्चों, ठीक है। क्रिया भी बहुवचन आ रही है, आपको दिख रहा होगा, तो यहां आ जाएगा के, ठीक है ना। आगे चलिए, अब देखिए बच्चों आगे है 25 नंबर, आचार है प्रथमो धर्म है। यहां आचार के नीचे अंडरलाइन है, यानी आचार जो व्यवहार होता है वो ही प्रथम धर्म है। तो प्रथम धर्म क्या है? तो यहां आ जाएगा कह, क्योंकि आचार्य पुल्लिंग है तो कह आपको लिख देना होगा बच्चों, कह ऐसे। 26 नंबर पे है चित्ते वाची च अवक्रता भवेत, कह रहे हैं कि चित्त और वाणी में अवक्रता हो, मतलब वक्रता नहीं हो, सरलता हो, ठीक है। तो मतलब इसका हो गया कि चित्त और वाणी, चित्त और वाणी में सरलता हो, तो क्या हो? तो वक्रता को हटा करके हम लिखेंगे का, क्योंकि वक्रता स्त्रीलिंग का रूप है ना, इसलिए हम लिखेंगे का। पुल्लिंग का होता तो कह लिखते, नपुंसक लिंग होता तो किम लिखते, ऐसे अंतर होता है इनमें। आगे है 27 नंबर, एतादृशी भयावह घटना गढ़वाल क्षेत्रे घटिता। इस तरह की भयानक घटना गढ़वाल क्षेत्र में हुई। तो किस तरह की भयावह घटना गढ़वाल क्षेत्र में हुई, किस तरह की? तो यही तो है ना, आप हिंदी में सोचिए प्रश्न, किस तरह की घटना, तो इसमें लिखा हुआ है इस तरह की घटना, तो हम प्रश्न करेंगे किस तरह की घटना, तो लिखेंगे कीदृशी, क्योंकि ये स्त्रीलिंग है इसलिए आप कीदृशी लिखेंगे। नपुंसक लिंग होता तो कीदृशम लिखते, पुल्लिंग होता तो कीदृश है लिखते, ऐसे अंतर है इनमें। 28 नंबर देखिए, विवशाः प्राणिनः विवश प्राणी, आकाश यानी आकाश में, पिपलिका एवं यानी चींटियों के समान, निहन्यन्ते, निहन्यन्ते मतलब कुचले जाते हैं या मारे जाते हैं, ऐसे आप इसको समझ सकते हैं।
कहां पर? आकाशे, क्योंकि आकाश के नीचे अंडरलाइन है तो यहां आकाशे को हटा करके आपको प्रश्न बनाना है। तो विवश प्राणी चींटी की तरह मारे जाते हैं, कहां पर? तो कुत्र आ जाएगा। कुत्र यानी कहां पर होता है। यहां पर है आपका ट्वेंटी नाइन, उनतीस नंबर, भूमि ही फालद्वये विभक्ता। जो भूमि थी वो दो भागों में विभक्त हो गई। भूमि स्त्रीलिंग का रूप है बच्चों, तो क्या विभक्त हो गई दो भागों में, क्या? तो यहां आएगा स्त्रीलिंग के वजह से का आएगा, का, क्योंकि ये भूमि शब्द स्त्रीलिंग है इसलिए का आएगा। यदि यहां भूमि की जगह पुल्लिंग शब्द होता तो कह आता, और नपुंसकलिंग शब्द होता तो किम आता। ये अंतर समझ लेना आप। आगे चलो, तीस नंबर, तृणानाम अग्निना सह विरोधो भवति। तृणानाम में षष्ठी बहुवचन का रूप है, यानी तिनकों के साथ, तिनकों का, तृणानाम यानी तिनकों का अग्नि के साथ विरोध होता है। तिनका यानी घास फूस जो तिनका होता है उसका अग्नि के साथ में विरोध होता है। तिनके को अग्नि के संपर्क में ले जाइए, जला देगी अग्नि उसको, ऐसे। तो यहां पर कहेंगे कि तिनकों का अग्नि के साथ विरोध होता है, तो हम प्रश्न करेंगे किन का अग्नि के साथ विरोध होता है, किन का? तो यहां षष्ठी का रूप लिखेंगे केशाम, केशाम, ऐसे, ठीक है। आगे चलो, इकतीस नंबर है, शिविना विना इदम दुष्करम कार्यम कह कुर्यात। कहा कि शिवी के बिना यह दुष्कर कार्य कौन करेगा, मतलब कौन कर सकता है दुष्कर कार्य इस तरीका का। शिविना बिना तो किसके बिना, प्रश्न करेंगे किसके बिना, तो लिखेंगे केन बिना, क्योंकि बिना में तृतीया होती है तो हम लिखेंगे केन, केन, ऐसे, ठीक है ना, पुल्लिंग का रूप है, क कौ के कम कौ कान, केन काभ्याम कई, ऐसे। अब चलिए बच्चों आगे है हमारा बत्तीस नंबर, देखिए बहुत ही बढ़िया उदाहरण है। अत्यादर है शंकनीय भवति, अत्यधिक आदर शंका करने योग्य होता है, शंकनीय होता है। तो यहां हम हिंदी में सोचेंगे अत्यादर कैसा होता है, किस तरह का होता है, तो हम लिखेंगे कीदृश है, किस तरह का कीदृश आता है। हमने कहा कि पुल्लिंग है तो कीदृश लिखना है, और स्त्रीलिंग है तो आप लिखेंगे कीदृशी, ऐसे, और नपुंसक लिंग है तो आप लिखेंगे कीदृशम। इस तरह से आपको हमने तीनों बता दिए हैं, कीदृशम, कीदृशी और कीदृश है। अब यहां शंकनीय पुल्लिंग है बच्चों, इसलिए हम पुल्लिंग का रूप लिखेंगे ना। इसलिए कोई आपको अचानक से बहुत ज्यादा सम्मान दे रहा है तो वहां मामला गड़बड़ है, समझ जाना। इसलिए कहा है कि अत्यादर शंकनीय होता है, शंका करने की योग्य। आगे चलिए, आगे है तैतीस नंबर, एषा एव मे निश्चय, यही यही मेरा निश्चय है। एषा एव यही मेरा निश्चय है, तो यहां पर मे के नीचे अंडरलाइन है। अब बच्चों आपको मे का रूप आना चाहिए, ये मे कहां से आया है? ये आपका अस्मद शब्द से आया है। अस्मद और युष्मद शब्द आपको याद होंगे तो आप अच्छे से समझ गए होंगे, ठीक है। मे नौ ने यह रूप बनता है षष्ठी के अंदर, तो यहां पर हम लिखेंगे कस्य, यही मेरा निश्चय है, तो यही किसका निश्चय है, यही तो प्रश्न बनेगा हिंदी में, किसका, तो कस्य, ठीक है? और कस्य को हटा के लिखेंगे मे, मेरा, ऐसे। आगे है चलो, चातक है वने वसति, चातक वन में रहता है। तो हिंदी में सोचेंगे कहाँ रहता है, कहाँ? तो कहाँ के लिए हमने बताया कुत्र, वेयर do you live, भवान कुत्र निवसति, भवती कुत्र निवसति, ऐसे तो उत्तर हो जाएगा वने वसति। तो यहाँ लिखेंगे कुत्र, कुत्र से प्रश्न बन जाएगा हमारा। आगे सुनो, पतंगाः अंबर पथम आपेदिरे, तो यहाँ पतंगाः कौन है? पतंगाः, पतंग शब्द है, ठीक है, पतंग, कीट पतंगे, तो बहुवचन का रूप है, तो पतंगा को हटा करके आपको के लिख देना है, कह कौ के, तो बन जाएगा के, ऐसे सिंपल है, आसान है। आगे सुनो, राजहंसेन सरसः शोभा भवेत, राजहंस से सरसः यानी तालाब की शोभा होती है भैया, तालाब की शोभा राजहंस से हो, तो किससे सरस की शोभा किससे हो? तो यहां पर राजहंसेन की जगह हम लिखेंगे केन, क्योंकि राजहंसेन में तृतीया का रूप है, तो हम यहां पर लिखेंगे क कौ के कम कौ कान केन काभ्याम कई, तो केन लिख देंगे, ठीक ऐसे। आगे चलो, राजहंसेन मृणाल पटली भुक्ता, राजहंस के द्वारा मृणाल पटली का उपभोग किया गया, तो किसका? मृणाल पटली भुक्ता, मृणाल पटली तो किसका भुक्ता उपभोग किया, तो यहां लिखेंगे का, तो मृणाल पटली को हटा के लिखेंगे का, ऐसे। आगे है आपका देखिए, भवान सरोवर से, आप सरोवर के स्वकृत्येन अपने कार्य से कृतोपकार भवतु, कृतोपकार हो, ठीक है, तो यहां पर लिखेंगे सरोवर के अपने कृत्य से, तो किसके अपने कृत्य से, किसके, तो सरोवर से है तो सिंपल कस्य आ जाएगा, कस्य। अब है हमारा सेकंड लास्ट, देखिए मालाकार है तो यही तरोहो पुष्टिम करोति, जो मालाकार यानी माली है वो पानी के द्वारा तरोहो, तरु जो है हमारे पेड़ पौधे, उनकी पुष्टि करता है, ठीक है, पानी वानी पिलाता है उनको, तो किससे? जल से, तो या यानी जल होता है, तो तो यही पानी के द्वारा, तो यहां पर आ जाएगा तो यही, तृतीया का बहुवचन है तो कई आ जाएगा, कही, जैसे क क के कम क कान केन का भ्याम कही, तो कही आ जाएगा यहां पर। लास्ट है जलद है बादल, नाना नदी नाना नदी नद शतानि पूरयित्वा रिक्तोस्ति, कहा कि जो बादल है वो अनेक नदी और जो नाले हैं, सैकड़ों नदी नाले जो है उनको भर करके रिक्त होता है, खाली हो जाता है, फिर उनको पूरा करके खाली हो जाता है, तो कौन हो जाता है खाली? तो यहाँ जलदह की जगह आ जाएगा के है, क्योंकि जलदह पुल्लिंग है बच्चों, तो पुल्लिंग का रूप लिखेंगे कह, स्त्रीलिंग होता तो का आता, नपुंसक होता तो किम आता। इस तरह से मित्रों यहां पर हमने 40 उदाहरण बताए आपको, वेरी वेरी Most इंपॉर्टेंट, और मैंने आपको शॉर्ट में समझाने का भी प्रयास किया कि ऐसा क्यों आया। यदि आपने ये वीडियो देखा है, सुना है, तो निश्चित रूप से इसमें से आपका कोई सवाल गलत नहीं होना चाहिए।
एक तो आपको बच्चों किम शब्द याद हो जाना चाहिए, किम शब्द तो एकदम कंठस्थ याद होना चाहिए। इसके अलावा कुछ एक शब्द और है, जैसे कि अस्मद है, युष्मद है, इसके अलावा आपको जैसे तत् शब्द है, ठीक है, ये दो चार शब्द हैं याद होने चाहिए कम से कम, क्योंकि ये इसमें बहुत ज़्यादा काम आते हैं। और कुछ प्रश्नवाचक जो हमारे शब्द हैं वो याद होने चाहिए, जैसे कथम यानी कैसे है, किमर्थम यानी क्यों है, कुत्र यानी कहाँ पर है, कदा यानी कब होता है, ठीक है ना। इस तरह के कुछ शब्द हैं वो आप याद कर लीजिए। हालांकि मैंने इसके ऊपर एक अलग से वीडियो बनाया हुआ है, वो आप देख सकते हो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा। बारहवीं क्लास के लिए मैंने बनाया था, तो वो तो सेम ही है टॉपिक, तो आप भी उसको समझ सकते हैं कि कैसे बनाते हैं प्रश्नवाचक, ठीक है। तो वो आप देखेंगे तो आपको और ज़्यादा समझ में आ जाएगा। बाकी ये मैंने आपकी ही पुस्तक से, आपके ही पुराने पेपरों से सेलेक्ट किए हैं और मुझे पूरा विश्वास है कि इनमें से आपका पेपर में सवाल मिल जाएगा दोस्तों। अब एक बच्चे ने भावार्थ के बारे में सवाल किया है कि सर हमें भावार्थ बताएंगे आ, या नहीं, तो मैं आपसे कहना चाहूँगा भावार्थ में जरूर बताऊंगा आपको, आज ही प्रयास करूंगा, आज मैं आपको भावार्थ का वीडियो बना दूंगा। इसके अलावा ग्रामर के लिए बच्चे कह रहे हैं तो मैं ग्रामर में भी जो भी टॉपिक है उनका Most इंपॉर्टेंट मैं बता दूंगा। कुछ एक के मैंने बता रखे हैं, लेकिन मैं जो मेन मेन है जैसे कि आपका संधि है, समास है, कारक है, प्रत्यय है, इनके Most बता दूंगा और उनमें से आपके पेपर में सवाल मिल जाएंगे, ठीक है ना, आप देख सकते हैं। तो अच्छे से वीडियो को देखना है और वीडियो अच्छा लगता है लाइक करो इसको और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करो यार, ठीक है ना। अपने दोस्तों को शेयर करो जिससे सबको फायदा मिले। और भी कोई भी सवाल है आपका, कोई भी टॉपिक आपको समझ में नहीं आ रहा है, कठिन लग रहा है, तो उसको आप लिख दीजिए, आपको हम उस पर वीडियो बना देंगे, नोट्स बना देंगे, आपको नोट्स भी उपलब्ध करवा देंगे। सबके लिए धन्यवाद।